नमस्कार मैं हूँ नेहा साहीन बिहारी नियूज में आपका स्वागत है आज है 12 नौवंबर दिन बुधवार खबरों के और बंडे से पहले एक नजर सुर्ख्यों पर MHAI और AICT के वीच एतिहासिक समझाता अब हाइवे निर्मार में मदद करेंगे इंजिनियरिंग के छात्र छात्रों को इंटनसिप के लिए मिले एक आउसर सरकारियों और प्राइगों दोनों जगा नहीं पढ़ेंगे बच्चे 3.55 लाख स्कूली बच्चों की नाम काटनी की तयारी नहीं मिलेगी पुसाग साइकल लियोजना का लाब खिलाडियों को सरकारी नौकरी का मौका खेल लियुकती पोटल किया गया लॉंच खिलाडी 5 दिसंबर तक कर सकते हैं आवेदन ACI महिला चैंपियन ट्रॉफी का आगाज फर्स्ट मैच जैपान और साउथ कोरिया के बीच रहा टाई दूसरे मैच में चीन ने थाइलेंड को हराया यार्मी सिक्षकों की वुष्टिंग परविवाद, सिक्षक नाखूस, हाई कोट जाने की तयारी, सिक्षा मंतरी और अपर मुख्य सचिव की पर्तिकरिया बारती रेल्बे जाउज करेगा सुपर आप, एपस यात्रियो को मिलेगी सहूलियत, रेल्बे को राजस्सो में बढ़ोतरी की संभावना चेंपियन्स टॉफी 2020, पाकिस्तान नहीं जाएगी भारती टीम, विस्सिस याई ने मेल लिकर ICC को दी जानकारी अब चलिए बढ़ते हैं अब तक के 25 बड़ी खबरों की ओर बिस्तार से CBI में असिस्टेंट प्रोग्रामर के 27 पदों पर भरती निकली है, आवेदन के परकिरिया बिते 9 अक्टूबर से सुरू है और आवेदन करने की अंतीम तारीख जो है 29 नॉवंबर 2024 है इसके लिए उमिद्वारों को किसी भी मानियता प्राप विश्व बिद्याले या संस्थान से कम्प्यूटर अप्लिकेशन, कम्प्यूटर में मास्टर डिग्री, मास्टर ओफ टेक्नलोजी, बैचलर ओफ इंजिनियरिंग, कम्प्यूटर बिध्यान, कम्प्यूटर प्रो उमिद्वारों को तीन साल और एसी एस्टी उमिद्वारों को पांच साल की छूड़ दे गई हैं। इस सहयोग के तहत छातरों को इंटरंसिप के लिए औसर मिलेगा जिससे उन्हें प्रैक्टिकल अनुभा मिलेगा और उनका कॉसल बिकास भी होगा। मुझपर पूर इस्टित M.I.T. इंजिनेरिंग कॉलेज के परचारिफ प्रफेसर मिथिलेज कुमार जहा ने बताया कि समझोती के तहत उनकी कॉलेज के छातर भी इसमात्पूर पर्योजना में हिस्सा लेंगे जिससी उनकी करियर को नई दिसा मिलेगी। बिहारी पर्याटर में आज बात होगी तिलहर जल परपात की। करम चट बांध भी पर्याटकों के बीच आकर सर का किंद्र हैं जा आप अपने फैमिली और दोस्तों के साथ स्वांदार पिकनिक भी मना सकते हैं। राज में 3,55,000 से अधिक ऐसे स्कूली छात्रे छात्राओं का पता चला है जिन्होंने सरकारी और प्राइबेट दोनों में अपना नाम दर्ज करा रखा है। इन बच्चों का नाम सरकारी स्कूलों से काटा जाएगा और उन्हें साइकल पोसाग जैसी सरकारी योजनाओं का लाब नहीं मिल पाएगा। सिक्षा विभाग ने अधार कार्ट को स्कूली, अड्मिसन और अधार सिडिंग को अनिवार कर दिया है जो उसके तहत ये आकड़े सामने आए हैं। मुक्य सचीव डॉक्टर इस सिदार्थ ने असपश्ट नर्देश दिया है कि सरकारी और प्राइबेट स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों का नाम हटाया जाएगा। ताकि योजुनाव का फाइदा सिर्फ उन्हीं छात्रों को मिले जो पूरी तरह से सरकारे स्कूलों में पढ़ रहे हैं। बिहार राज्य खेल प्राधिकरण ने खेल न्युक्ति पोटल लॉंच किया है। बिहार के निवासी खिलाडी चाहे वे किसी अन्य राज्य या किंदर सरकार की किसी भी परतिष्ठान में काम कर रहे हैं। बिहार राज्य बीज निगम ने किसानों के लिए एक नई सीड प्रोडक्शन पहल सुरू की है। सिवे बिभिन फसलों का बीज उत्पादक बन सकते हैं और आर्थिक रूप से सम्रिध हो सकते हैं। इसके लिए किसानों को बिहार राज्य बीज निगम की वेप साइट पर उनलाइन आवेदन करना होगा। और उन्हें निरक्षड सुल्क के रूप में 375 रुपे प्रति हेक्टर और पंजीकरन सुल्क के रूप में 25 रुपाई का भोगतान करना होगा। ऑनलाइन आवेदन के बाद अधार बीज उपलब्ट कराया जाएगा। इस कारिक्रम में भाग लेने के लिए किसान को कम से कम एक गाउं में 10 हेक्टर छेतर में सीड प्रोडक्शन सुरू करना होगा। नेरक्षकों द्वारा नेरक्षड किया जाएगा। कि 150 अधिकारियों को परतिनी किया गया है जो 20 से 23 जनवरी तक अपनी जिम्यदारी ने भाएंगे। समार ने परसासन विभाग द्वारा इस संबन में आदिश भुजारी कर देगा है। बिते दिन सीम नितिश कुमार ने राजगीर स्पोर्ट्स कॉंप्लेक्स टूनामेंट का उद्खाटन किया। और इसी के साथ CIE महिला चैंपियन टॉफी का अगाज हो गया। अंतराश्टी अस्तर पर होने वाला ये आयोजन 20 नॉवंबर तक देखने को मिलेगा। बिहार विमिन्स एसियन होकी चांपियन्स टॉफी का पहला मैच जापान और साउथ कोरिया के बीच टाई रहा। वही इसके दूसरी मैच में चीन ने थाइलेंड की टीम को 15 सुनने सुनने से हराया है। राजकीर में हो रहे इस आयोजन को आप एस्पोर्ट्स चैनल सोनी लाइब और सोनी एस्पोर्ट्स पर भी लाइब देख सकते हैं। व्यार सिक्षा विभाग ने सिक्षगों की पोस्टिंग के लिए नई गाइडलाइन जारी की है जिसके तहट अब सिक्षकों को उनके ही जिले में पोस्ट किया जाएगा। इस निती के तहट आवेदन भी लिये जा रहे हैं इस निती को लेकर कोई विबाद नहीं है। फिराश्टिय परिक्षड एजनसी यानिकी अंटीय ने इस बार जेई मेन परिक्षण के लिए परिक्षा केंद्रु की संख्या बढ़ा दी है इस बार 284 सहरों में ये परिक्षा आयुजित होगी इस परिक्षा में बिहार के 11 शहर को सामिल किया गया है इनमें पत्ना मुझा परपूर गया और अंगाबाद भागलपूर दर्भंगा आरा समस्तिपूर बिहार सरीप और उताज जैसे परमुक सहर सामिल है पिछले साल ये संख्या 10 थी इसके अलावा इस बार जेई मेन और एडवांस की परिक्षा विदेशों में आयूजित होंगी भारत के साथ साथ 13 देशों की 15 शहरों में ये परिक्षा होगी जिन में बहरीन, मलेशिया, जर्मनी, अमेरीका और सिंगापूर जैसे देश सामिल होगी बिहार के स्वरत बिबेक सागर जो डेक्स्टेरेटी गलोबल के संस्थापक है उन्हें हावर्ट विस्टो बिद्याली के लिडर्शीप उद्यमिता और सिक्षर पाठिक्रम में केस एस्टडी के रूप में सामिल किया गया है श्रत का जीवन और काम हावर्ट के परफिस्रो द्वारा डॉक्टरेट छात्रों को पढ़ाया जाएगा सोलर वर्श की आयू में डेक्स्टेरिटी ग्लोबल की अस्थापना करने वाले सरत सागर ने अब तक 275 करोड रुपए से आधी की स्कॉलर्शिप दिलवाने में मदद की हैं और दुनिया भर के मंचु पर भारत का परतिनिधित्तों किया सरत को क्वीन यंग लीडर जैसे संबान मिल चुके हैं हाली में उन्हें वर्ल्ड एकनॉमिक फोरम द्वारा यंग ग्लोबल लीडर की रूप में संबानित क्या गया है वर्डसप ने एक नया फीचर पेस किया है जिसके तहत अब यूजर किसी इमेज को गूगल पर सर्च करके उसकी सत्यता चेक कर सकते हैं इसे सर्च इमेज ओन दवेब नाम दिया गया है फिलाल ये फीचर बीटा वर्जन में उप्लब्ध है WA बिटा इंफो ने इस फीचर के बारे में डिटेल से जानकारी देने के लिए एक स्क्रीन सौर्ट्स भी सेर किया है जिसमें बताया गया है कि इसे इस्तमाल करने के लिए यूजर को किसी इमेज पर क्लिक करना होगा और फिर चैट में दाहिनी ओर उपर दिये गया है तीन डॉट्स पर क्लिक करके सर्च ओन वेब विकल्ब को चुनना होगा इसके बाद इमेज को सीदे गुंगल पर सर्च किया जाएगा जिससे यूजर को ये पता चल पाएगा इमेज की सोर्स क्या है और क्या ये इमेज असली है या फिर नकली है ये फीचर जल्द ही सभी यूजर्स के लिए प्लब्ध होगा अगर आपको रासन डिपो से रासन नहीं मिल रहा है तो आप निस्नल फूड सीकुरोटी एक्ट की ओपिस्वेल वेब साइट हमारे स्क्रीन पर दिखाएगा है इस वेब साइट पर जाकर ऑनलाइन अपनी सिकायत दर्ज कर सकते है या इस वेब साइट से अपना राज्य का हेल्प लाइन नंबर निकाल कर कॉल करके सिकायत दर्ज कर सकते हैं अगर आप किसी छोटे सहर में रहते हैं तो आप जिले के रासन डिपो में जाकर सिकायत कर सकते हैं इसके अरावा अगर जिले में आपकी बात नहीं सुनी जाती तो फिर आप राज्य के एक हाध्या पूर और सोसाइटी के तहत राज्यू सिक्षा सूध एउपर सिक्षड परिशत बिहार और बिहार काउंसिल और साइंस एंड टेकनलोजी के सहयोग से किया जा रहा है इस कारिक्रम में बेद्यारती अपनी नावाचारी परतिभा का परदर्सन कर सकते हैं परतियोक्ता के लिए छात उक्षड फसल उत्पादन पर कारकों का परभा सम्रिध जय विभेदिता और जलवायू परिवर्तन का परभा जिला अस्तरिय कारिक्रम 10-14 दिसंबर तक ऑन-लाइन और ऑफ-लाइन हाइब्रीड मोड में आयुजित होगा जबकि राज अस्तरिय कारिक्रम 20-22 दिसंबर को कि स्कूल जहानबाद में होने की संभावना है क्या आप जानते हैं कि टोल टैक्स चुकाने के बाद उसके बदले में आपको मिलती है कई मैतपोड सुविधाएं जो आपके सफर को आरामदायक और परिशानी मुक्त बनाती है इन सुविधां में 140 पीने का पानी, मेडिकल इमर्जनसी सहायता और आपात कालिन वाहन से वासामिल, टोल पलाजा पर जलपान, आराम करने की जगा और बार्ग की जानकारी भी दी जाती है, अगर यादरा के दौरान वाहन में कोई समस्य आए या इंधन खत्म हो जाए तो हेल्प लाइन के जरिये तौरित सहायता प्र प्रिशित करना है, इसी के तहद बिहार की इवाव के लिए के वाई पी और बी एस सी एफए कोर्स में नमांकन जा रही है, इसके लिए इसे इवाँ अपने स्किल्स को अपग्रेड करके रोजगार की नए आउसरों की तरफ कदम बढ़ा सकते हैं, के वाई पी और वी एस स इसी एफए कोर्स में नमांबर 24 बैच के लिए नमांकन की अंतिम तारीक जो है 20 नमांबर है, एक शुक मिद्वार आकरी तारीक से पहले नमांकन करवाना सुने शिर करें, पुर्वा हवा चलने से 12 नमांबर तक मौसम सुस्क रहेगा, फिलाल पट्टा समेत राज्य भर मे ठंड पढ़ने की संभावना नहीं है, वाई मंडल में आदरता रहने की वज़ा से सुबह में धूंद रह रही है और दिन में फिर मौसम साफ हो जा रहा है, मौसम बेभाग के पुरवानुमान के अनुसार, राज्य में इस सप्ता कोई अलर्ट नहीं है, पच्मी विछोब दस्तक देने वाला नहीं है, हलांकि हर साल दिपावली और छट के बाद ठंड का असास होने लगता था, पर इस बार पच्मी विछोब के दस्तक नहीं देने से ठंड का असास नहीं हो रहा है, आज बुदवार को अधिक्तम तापमान 30-31 और नियुंतम तापमान 22 डिगरी क बीच रहने की संभावना है, दो दिन बाद नियुंतम तापमान में कुछ गिरावट हो सकती है। ये मामला SSB, पुलिस और अन्ने एजन्सियों द्वारा संजुक्त रूप से जाचा जा रहा है। पुलिस और अरोपी से पुस्ताज कर रही है और गिरोगी निटवर्क का खुलासा करने की कोसिस कर रही। बिदेदिन बिहार के गया जिले के बेला गंज बिदान सबाचेतरी में राज़त सुप्रेमो लालू परसाद यादों ने एक चुनावी सभा को संबोदित किया। इस दोरान उनोंने महागडबंदन को एक जूट होकर आगामी विदान सबाचुना में समर्थन देने की अपिल की। अपने खास अंदाज में लालू यादों ने कहा कि नरेंदर मोदी को साथ समुंदर पार फेक देना है। और भाजपा को निसाने पढ़ लेते हुए कहा कि अब समय है लाल्टेन पर बटन दबाने का और बीजेपी को उखाड फेकने का। ब्यार के बकसर से आरजडी के सांसर सुधाकर सिंग के लिए मुसीबिते बढ़ सकती है। इसका ठोस सबूत पेस करना होगा वरना उन्हें 24 घंटे के भेतर माफी मांगने परेगा। भारत ने अगली साल पाकिस्तान में होने वाले चांपियंस ट्रॉफी के लिए पाकिस्तान जाने से मना कर दिया। भारती किर्केट बोर्ड यानि की बिसीसी आई ने आई सीसी को एक एमेल भेश कर ये जानकारी दी है कि भारती सरकार ने टीम इंडिया को पाकिस्तान भेजने की इजाजत नहीं दी है। इस मेल को पाकिस्तान किर्केट बोर्ड को भी भेजा गया है जिसके बाद पाकिस्तान में हल चल मच गई है। आजे के दिन सन 1979 में प्रधानमंतरी इंद्रा गाधी को कॉंग्रेस की प्रात्मिक सदस्यता से अलग करने की घोसना की गई थी। आजे के दिन सन 2009 में भारत में परियाटन को बढ़ावा देने के लिए किंद्र सरकार ने अतुल्य भारत अभियान को वर्ल्ड ट्रेबल अवर्ड 2019 से नवा जाग था। आजे के दिन सन 1940 में अमजद खान का जन्म हुआ था ये एक परसिद अभिने था थे और आजे के दिन 1986 में भूनेस्वर परसाद सिनहा का निधन हुआ था ये भारत के बुद्परो छटवे मुखे नयाय थी इस थी। भारती रेलवे जल्द ही एक सूपर आप लॉंच करने की तयारी कर रहा है इस आप के जर ये यातरी, टिकेट, बुकिंग, पी, एन, आर, स्टेटर्स, ट्रिन, का स्टेटर्स, खानपन सिवाय और यहां तक की परियाटन सिवाय भी देख सकेंगे इस आप का निर्मार रेल परियू को ना केवल सुविधा मिलेगी, बलकि आई, आर, सिटिसी की कमाई भी बढ़ने के उमेड़, सोसल मीडिया पर इन दिनों एक फरजी अनुमोदन पत्र तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें दावा किया जा रहा है कि MSME मंत्राले ने PMEGP योजना के तहत 51,000 के भु योजना के तहत व्यक्तिगत लभार्तियों के साथ सीधे तोर पर कोई भी वितिये लेन देन नहीं करती है। जीत दर्ज की है, ओप्शन A है डोनाल्ड ट्रम्प, ओप्शन B है कमला हैरिस, ओप्शन C है जो बाइडेन और ओप्शन D है मिसेल ओमाबा, इसका सही उतर होगा डोनाल्ड ट्रम्प। इसका सही उतर होगा भारत। बिहार में सदर अंजुमन एहिंद नामक संस्था के संस्थापक थे। ओप्शन A है गजादर परसाद, ओप्शन B है सर अली इमाम, ओप्शन C है पुडेंदू नरायन सिनहा, ओप्शन D है मुनसी प्यारेलाल, इसका सही उतर होगा मुनसी प्यारेलाल। सत्यूग नामक पत्री का किसने परकासित किया था? ओप्शन A है महेस नरायन, ओप्शन B है पुरसोत्तम नरायननन्दा, ओप्शन C है बावु महेसवरी और ओप्शन D है इनमें से कोई नहीं, इसका सही उतर होगा B, पुरसोत्तम नरायनननन्दा। पूलाल मरांटी, रोहित कुमार मंडल, बिबेक मिस्रा, मुहम्मद जामस, पुस्पा कुमारी, राजी समाजी, बिजय घायल, संकर दयाल, संकर दयाल यादव, मोनु, सोनु राज, नेहा कुमारी, उमेशरी सिदेव, मुहम्मद साकिर हुसेन, संजीव कुमार, संजीव कुम तब हमें हमारी कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं आज के लिए इतना ही बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहें बिहारी नूज और आप यूटूब चैनल पर देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आप फेस्बुक पे जिएगा धन्यवाद